इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Norfagyl Plus Oral Suspension संक्रामक जीवाणुओं को बढ़ने से रोकता है और बैक्टीरिया के कारण होने वाले संक्रमण के इलाज में मदद करता है। Norfagyl Plus Oral Suspension में फ़ायदेमंद बैक्टीरिया भी होते हैं, जो आपके पेट और आंतों की आंतरिक परतों की रक्षा करते हैं। यह दवा बार बार होने वाले दस्त से राहत दिला सकती है, जो इस दवा के साइड इफ़ेक्ट के रूप में हो सकती है, और उन्हें वापस आने से भी रोकती है। यह आमतौर पर आपको कुछ दिनों के भीतर बेहतर महसूस कराता है, लेकिन आपको इसे निर्धारित रूप में लेना जारी रखना चाहिए, तब भी जब आप यह सुनिश्चित करने के लिए बेहतर महसूस करते हैं कि सभी बैक्टीरिया मारे गए हैं और प्रतिरोधी नहीं बनते हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप हाइड्रेटेड रहें, इसे लेते समय खूब सारे तरल पदार्थ पिएं। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। Norfagyl Plus Oral Suspension भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Norfagyl Plus Oral Suspension तीन दवाओं ओफ्लॉक्सासिन, मेट्रोनिडाजोल और लैक्टिक एसिड बैसिलस से मिलकर बना है। ओफ्लॉक्सासिन और मेट्रोनिडाजोल दोनों एंटीबायोटिक्स हैं जो अलग अलग तरीकों से काम करते हैं। ओफ्लॉक्सासिन डीएनए गायरेज नामक जीवाणु एंजाइम की क्रिया को रोककर काम करता है। यह जीवाणु कोशिकाओं को विभाजित और मरम्मत करने से रोकता है, जिससे वे मर जाते हैं। मेट्रोनिडाजोल बैक्टीरिया और अन्य सूक्ष्मजीवों को मारता है जो उनके डीएनए को नुकसान पहुंचाकर संक्रमण का कारण बनते हैं। लैक्टिक एसिड बेसिलस एक प्रोबायोटिक है। यह आंत में अच्छे बैक्टीरिया के संतुलन को बहाल करके काम करता है जो एंटीबायोटिक के उपयोग के बाद या आंतों के संक्रमण के कारण परेशान हो सकते हैं। साथ में वे आपके संक्रमण को प्रभावी ढंग से मिटा देते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।